नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरी रेसिपी में। तो चलिएगा, आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं गेहूँ के आटे का लच्छा पराठा। और इस पराठे को हम इस तरीके से बना करके तैयार करेंगे कि एक एक लच्छा आपको अलग दिखाई देगा, अलग हो जाएगा इसको सेकते सेकते ही। और बहुत इजी रेसिपी के साथ इसको बना करके तैयार करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिएगा दोस्तों, इजी रेसिपी है बनाना, इसको शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम लेंगे पहले गेहूँ का आटा दो कटोरी। देखिएगा, दो कटोरी से तीन लच्छे पराठे बन करके तैयार हो जाएँगे। थोड़े मोटे मोटे बनाएँगे तो इसमें स्वाद अनुसार आप नमक ऐड कीजिएगा। मिक्स करने के बाद पानी ऐड करेंगे थोड़ा थोड़ा और इसका एक डो बना करके तैयार करेंगे। डो सॉफ्ट नहीं बनाना है आपको, जो पूड़ियों वाला होता है उससे थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए। अब इसके ऊपर एक चम्मच आपको ऑयल डालना है और इसके ऊपर फैला दीजिएगा और रेस्ट के लिए रख दीजिएगा पाँच मिनट के लिए। इतना टाइम काफ़ी है इसके रेस्ट के लिए। अब यहाँ पे देखिएगा, इसका मार्जिन तैयार करते हैं। तो हम लेंगे दो चम्मच गेहूँ का आटा और तीन चम्मच ऑयल। रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं आप या देसी घी भी ले सकते हैं। अच्छे से इसको मिक्स कीजिएगा। अब इसके बाद डेढ़ या दो चम्मच इसमें मैदा ऐड करेंगे और इतना ही आपको ऑयल ऐड करना है। अगर ऑयल कम लगे तो थोड़ा और डाल लीजिएगा। देखिएगा इसकी थिकनेस कुछ ऐसी होनी चाहिए, ऐसा बैटर जैसा होना चाहिए। आप चाहे तो सारा मैदा ले सकते हैं मार्जिन बनाने के लिए, लेकिन मैंने थोड़ा सा गेहूँ के आटे का भी यूज़ किया है यहाँ पे, तो क्योंकि हम गेहूँ के लच्छे पराठे बना रहे हैं इसलिए। तो यहाँ पे पाँच मिनट बाद मैंने देखा आटा भी सेट हो गया। हल्का सा गूंद लीजिएगा और मोटी मोटी लोई आपको बना लेनी है, जैसे कि पराठा हमने जितना मोटा बनाना है। ज़्यादा पतले पराठे अच्छे नहीं लगते हैं लच्छे पराठे। तो लोई आपको बनानी है, उस पर आप सूखा आटा या मैदा लगाइएगा और इसको बेलिएगा। एक बड़ी रोटी आपको बना करके तैयार कर लेनी है। अब इसके ऊपर मार्जिन को फैलाना है। एक चम्मच लीजिएगा और अच्छे से फैलाइएगा उंगली की मदद से, कोई जगह छूटनी नहीं चाहिए। अब ध्यान से देखिएगा, आपको इस तरीके से कट लगाने हैं, किनारों को कट नहीं करना है, बीच बीच में कट लगाने हैं और इसकी लेयर्स बन करके तैयार हो जाएँगी। देखिएगा मैंने किनारों का हिस्सा छोड़ दिया था और बीच वाला हिस्सा कट किया है। इस तरीके से आपको इसे रोल कर लेना है और अब इसको हल्का सा इस तरीके से घुमा दीजिएगा और इस तरीके से लोई को बना लीजिएगा। है ना बहुत आसान तरीका। तो देखिएगा लोई बन करके तैयार हो गई है। अब इस पे दोबारा से सूखा आटा लगाना है और दोबारा से बेलेंगे। इस बार आपको हल्के हाथों से बेलना है ताकि इसकी लेयर्स ज़्यादा ना दबें। तो मैंने यहाँ पे देखिएगा यह साइज रखा है पराठे का और बेल करके तैयार हो गया है। और अब हम इसको सेकेंगे। तो यहाँ पे तवा गर्म है और मैंने तवे पे इसको डाल दिया है।
तो जब यह आपको हल्का सा ऊपर से जमा सा, इसका कलर चेंज लग रहे, हल्का सा फूला सा लगने लगे तो इसको आप पलट दीजिएगा। ये देखिएगा लच्छे अपने आप से ही अलग हो गए, अभी हमने इस पर ऑयल भी नहीं लगाया है। दोनों तरफ़ से पहले इसको सेकेंगे, उसके बाद इस पर ऑयल लगाएँगे। देखिएगा, जो लच्छा पराठा होता है, उसमें ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा ही लगता है। तो यहाँ पे मैंने दोनों तरफ़ से सेक लिया है, मीडियम फ्लेम पर आपको गैस रखनी है और अब हम इस पर लगा देंगे यहाँ पे ऑयल। अच्छे से ऑयल लगा देना है आपको और अब इसको आपको पलट पलट करके सेकना है। ज़्यादा देर के लिए एक साइड मत छोड़ दीजिएगा ताकि यह जल ना जाए। अब मैंने कई बार इसको पलट दिया है और बीच बीच में देखिएगा, हमने दूसरा पराठा भी जब हमें टाइम मिला तो हमने उसको भी तैयार कर लिया था और इसी तरीके से आपको बाकी के पराठे भी तैयार कर लेने हैं। ये भी बन करके तैयार है और सेम प्रोसेस के साथ आपको इसे बेल लेना है और सेक लेना है। यहाँ पे देखिएगा लेयर्स अभी से अलग हो रही हैं, अभी सेका भी नहीं है यहाँ पे। बिल्कुल अलग लेयर्स नज़र आ रही हैं। आप इस तरीके से बनाएँगे तो आपका पराठा बहुत अच्छा बन करके तैयार होगा और सभी लेयर्स बिल्कुल अलग अलग हो जाएँगी। तो यहाँ पे हमारा ये वाला पराठा पहला वाला बन करके तैयार हो गया, सिक गया है और लेयर बिल्कुल अलग अलग हो चुकी है इसकी। तो इसको हम उतार लेंगे नीचे और जो हमने दूसरा वाला पराठा लिया था उसको बना करके तैयार किया हुआ था, उसको भी सेक लेते हैं। थोड़ा सा टाइम लगता है इसको सेकने में क्योंकि थोड़े मोटे ही बनते हैं, इसीलिए, लेकिन लगते बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। सभी का मन इन्हें खाने का करेगा, आपसे बार बार यही बनवाएँगे। तो देखिएगा दोस्तों, दूसरा वाला भी इसी तरीके से सेका था और आप इस पर दोबारा ऑयल भी लगा सकते हैं। जैसे हमने एक बार लगाया, उसके बाद दोबारा से ऑयल लगाइएगा। उससे यह बहुत ज़्यादा खस्ता और अंदर तक सिक जाएँगे। तो यहाँ पे एक एक लच्छा बिल्कुल अलग हो गया है, मैंने आपको दिखा दिया है और अब इसको नीचे उतार लेते हैं, सिक करके तैयार है। तो यहाँ मैंने दो चीज़ों की मदद से इसको नीचे उतारा है, क्योंकि इसके सारे लच्छे नीचे लटक रहे थे, उतर नहीं पा रहा था। तो ये लीजिएगा दोस्तों, दूसरा वाला लच्छा पराठा भी बनकर के बिल्कुल तैयार हो गया है और यहाँ पे हमारे गेहूँ के लच्छा पराठे बनकर के बिल्कुल तैयार हो गए हैं। आप इनको किसी भी तरह की सब्ज़ी के साथ, चाहे वह सूखी हो, चाहे वो ग्रेवी वाली हो, सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और अगर आपको इनकी लेयर अलग अलग करनी है तो आपको यह बात ध्यान रखनी है कि आपको मार्जिन का यूज़ बिल्कुल करना है। हमने जब आटा बनाया था, डो लगाया था, उसमें हमने ऑयल का यूज़ नहीं किया था, हमने बाद में ऑयल का यूज़ किया था। तो ये देखिएगा, यहाँ पे लच्छे बहुत ही ज़्यादा अच्छे बन करके तैयार हुए हैं और गेहूँ के आटे से बनाया है हमने इसको। कोई कह भी नहीं सकता कि हमने लच्छा पराठा गेहूँ के आटे से बना करके तैयार किया है और बहुत ही ज़्यादा खस्ता भी बना है, ये देखिएगा। तो यहाँ पे एंड में सारे लच्छे दिखाते दिखाते सारे के सारे खुल गए थे, इतने अच्छे लच्छे बन करके तैयार होते, ये हाल हो गया था पराठे का।